Hello my dear students, आज शुरू करते हैं CLASS 9th SCIENCE CHAPTER-4, जिसका नाम है STRUCTURE OF ATOM। इस चैप्टर के कुछ टॉपिक्स हमारी वीडियो पार्ट 1 में कवर हो गए हैं। आज नए टॉपिक के साथ शुरू करते हैं और टॉपिक है हमारा Bohr's model of atom। यानी जो साइंटिस्ट थे बोर, उन्होंने एटम का जो मॉडल तैयार किया था उसके बारे में उन्होंने बताया। In order to overcome the objections raised against Rutherford's model of atom, यानी जो रदरफोर्ड, रदरफोर्ड मॉडल के में जो कमियां थी, जो ऑब्जेक्शंस थे, उनको ओवरकम करने के लिए, उनको दूर करने के लिए Niels Bohr put forward the following postulates about the models of an atom. उन्होंने अपना मॉडल दिया और उससे जो पहले जो मॉडल बने रदरफोर्ड ने जो बनाए थे या जे जे थॉम्सन ने जो बनाए थे, उनकी जो कमियां थी उन्होंने दूर करने की कोशिश करी। सबसे पहले उन्होंने क्या बताया, first only certain special orbits known as discrete orbits of electrons are allowed inside the atom. यानी कुछ स्पेशल ऑर्बिट्स होते हैं जिन्हें डिस्क्रीट ऑर्बिट के नाम से भी जाना जाता है, जिसमें electrons होते हैं वो रिवॉल्व करते हैं, are allowed inside the atom, वही एटम में अलाउड होते हैं। While revolving in discrete orbits the electrons do not radiate energy. जैसे कि रदरफोर्ड ने बताया था कि जब electrons होते हैं, जब रिवॉल्व करते हैं अपने अपने ऑर्बिट में, तो अपने एनर्जी को रेडिएट करते हैं। तो इन्होंने क्या बताया कि जब डिस्क्रीट ऑर्बिट में electron मूव कर रहा होता है, रिवॉल्व कर रहा होता है, तो उस टाइम वो अपनी एनर्जी को रेडिएट नहीं करता है। नेक्स्ट आता है these orbits are और शेल। अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे ये एटम की एक स्ट्रक्चर है और इसमें सबसे बीच में क्या है, न्यूक्लियस, उसके बाद में ये shells बनी हुई है जिनको ऑर्बिट्स भी कहते हैं या फिर एनर्जी लेवल भी कहते हैं। पहली शेल उसका नाम है K shell, L shell, M shell, N shell, इस तरीके से नंबर ऑफ shells होती हैं जिनको ऑर्बिट्स भी कहते हैं या फिर इनको these orbits are shells are called energy levels, इनको एनर्जी लेवल्स भी कहते हैं। Energy levels in an atom are shown in, ये एनर्जी लेवल को इसमें शो किया गया है। These orbits और shell are represented by the letters K L M N, इस तरीके से करके इनके नाम होते हैं। और The numbers N equals to one two three four, N क्या है? ये नंबर ऑफ लेवल। तो नंबर ऑफ लेवल में आप देख सकते हैं कि जो सबसे पहला लेवल है या दूसरा लेवल है या तीसरा लेवल है, तो इसी तरीके से इनको नाम भी दिए गए हैं के एल एम एन करके। इसके बाद आता है न्यूट्रॉन्स। neutron भी एक सब एटॉमिक पार्टिकल होता है और कहाँ पे मौजूद रहता है ये? ये भी न्यूक्लियस के अंदर मौजूद रहता है। In 1932, J. Chadwick discovered another subatomic particle which had no charge and a mass nearly equal to that of a proton. यानी 1932 में जे चैडविक ने डिस्कवर किया एक और, अ, सब एटॉमिक पार्टिकल जिस पर कोई चार्ज नहीं होता है। यानी जो neutron होता है वो क्या होता है? न्यूट्रल होता है एक तरीके से, ना इस पर पॉजिटिव चार्ज होता ना ही नेगेटिव चार्ज होता। And a mass nearly equal to that of proton, और इसका जो मास होता है neutron का वो Proton के लगभग होता है, एग्जैक्ट नहीं होता, उसके आसपास ही होता है। It was eventually named as neutron, और इसको उन्होंने क्या नाम दिया? neutron नाम दिया। Neutrons are present in the nucleus of all atoms except hydrogen. यानी neutron जो होते हैं, जितने भी एलिमेंट्स हैं या जित-, जितने भी एलिमेंट्स के एटम्स हैं सभी के अंदर मौजूद रहते हैं न्यूट्रॉन्स एक्सेप्ट हाइड्रोजन। हाइड्रोजन को छोड़ करके, हाइड्रोजन में neutron नहीं होता, उसमें केवल एक Proton होता है बस। In general a neutron is represented by small N. सामान्य तौर पर जो neutron जो होता है उसको स्मॉल एन से रिप्रेजेंट किया जाता है। The mass of an atom is therefore given by the sum of the masses of the protons and neutrons present in the nucleus. यानी एटम का जो मास होता है वो किसकी वजह से होता है? न्यूक्लियस के अंदर जो भी protons और neutron जो होते हैं उन दोनों के मास के सम के इक्वल होता है, क्योंकि neutron Proton दोनों ही कहाँ रहते हैं? दोनों ही न्यूक्लियस में, में मौजूद रहते हैं, जबकि electrons कहाँ रहते हैं? Electrons रहते हैं अपने अपने ऑर्बिट्स में, शेल में, जो बाहर की तरफ ऑर्बिट होते हैं न्यूक्लियस के। नेक्स्ट टॉपिक है how are electrons distributed in different orbits. यानी जो electrons का जो डिस्ट्रीब्यूशन जो होता है अपने अपने ऑर्बिट्स में या शेल में, वो किस तरीके से होता है। The distribution of electrons into different orbit of an atom was suggested by Bohr, Niels Bohr and Bury. Bohr and Bury ने सजेस्ट किया था कि electrons का डिस्ट्रीब्यूशन किस तरीके से होता है। The following rules are followed for writing number of electrons in different energy levels और शेल। यानी कुछ रूल्स होते हैं जो फॉलो करने होते हैं जब electrons का डिस्ट्रीब्यूशन किया जाता है। फर्स्ट है the maximum number of electrons present in a shell is given by the, यानी जो ज़्यादातर जो electron होते हैं जो उपस्थित रहते हैं शेल में, is given by the फॉर्मूला टू एन स्क्वायर, यानी इसका जो फॉर्मूला होता है, इस चीज़ को ध्यान रखेंगे हमेशा कि एक फॉर्मूले के हिसाब से ही वो डिस्ट्रीब्यूट रहते हैं electrons. वेयर एन यानी small N is the orbit number और एनर्जी लेवल इंडेक्स। एन का मतलब ये क्या यहाँ पे कि, अ, ये वो, अ, पहला शेल है, दूसरा है, तीसरा है या चौथा, इस तरीके से एन किसको इंडिकेट करता है, शेल को इंडिकेट करता है। And the maximum number of electrons in different shells are as follows. अगर स-, पह-, सबसे पहली शेल की बात करते हैं, फर्स्ट ऑर्बिट और के shell will be two N square. N की जगह क्या रखना है, वन रखना है, तो वन का स्क्वायर वन होगा, टू वन जा टू। सेकेंड ऑर्बिट और L shell will be two into two की पावर टू, यानी टू एन स्क्वायर। तो सेकंड जो शेल होगी उसमें उसकी जगह टू रखेंगे, तो ये होगा टू टू जा फोर, फोर टू जा एट। थर्ड ऑर्बिट में क्या होता है, एम शेल में टू मल्टीप्लाई थ्री स्क्वायर, यानी जो थर्ड शेल है हमारा उसमें उसकी जगह हम थ्री रखेंगे, थ्री का स्क्वायर क्या होगा, थ्री थ्री जा नाइन, नाइन टू जा एटीन, तो एटीन आ गया। फोर्थ ऑर्बिट में उसी तरीके से करेंगे, टू और फोर का स्क्वायर हो जाएगा, फोर फोर जा सिक्सटीन, टू जा थर्टी टू एंड सो ऑन। इसी तरीके से बढ़ते चले जाएंगे शेल के हिसाब से। सेकंड है the maximum number of electrons that can be accommodated in the outermost orbit is eight. ये भी ध्यान रखने की बात है कि जो मैक्सिमम नंबर जो होता है electrons के, that can be accommodated in outermost orbit, यानी जो सबसे बाहर का जो ऑर्बिट होता है उसमें कभी भी आठ से ज़्यादा electrons नहीं होते, यानी आठ से ज़्यादा electron कभी इसमें प्रेजेंट होते ही नहीं है सबसे लास्ट वाले ऑर्बिट में, सबसे लास्ट वाली शेल में। थर्ड नंबर पे है electrons are not accommodated in a given shell unless the inner shell are filled. जब तक एक शेल कंप्लीट नहीं हो जाती तब तक उस शेल के electron दूसरे में नहीं जाते हैं। जो सबसे, सबसे पहली शेल दो में पूरी हो जाती है, इसमें दो electron से ज़्यादा होल्ड नहीं करता। अगर दो से ज़्यादा electron होते हैं तब वो तीसरी में जाएंगे और तीस, दूसरी में जाएंगे, और जो दूसरी शेल में जब एट पूरे हो जाएंगे तब जो बचेंगे वो नेक्स्ट लेवल में जाएंगे। तो इस तरीके से जब तक एक शेल पूरी तरीके से फिल नहीं हो जाती तब तक electron नेक्स्ट शेल में नहीं जाते। That is the shell are filled in the step wise manner. Next आता है atomic structure of the first eighteen elements is shown schematically. अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ एलिमेंट्स के यहाँ पे स्ट्रक्चर दी हुई है एटम की, तो आप एक एक करके उसको देख सकते हैं। सबसे पहले हाइड्रोजन है, इसके बाद lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, ये सभी जितने भी एलिमेंट्स हैं सभी की जो ये, अ, सबसे पहले हाइड्रोजन है। हाइड्रोजन में क्या क्या होता है, केवल एक ही शेल होता है, इसमें Proton भी एक ही होता है, एक ही electron होता है। और ये आपको पता होना चाहिए कि जितने नंबर ऑफ protons होते हैं किसी भी न्यूक्लियस में उतने ही नंबर ऑफ electrons होते हैं।
इसी तरीके से लिथियम में देखिए, लिथियम में दो शेल है, इसमें एक के शेल है और एक एल शेल है। तो पहली वाली शेल में आप देख रहे होंगे यहाँ पे कि दो electron है और एक जो बचा वो नेक्स्ट शेल में चला गया। तो इसी तरीके से डिस्ट्रीब्यूशन <clears throat> डिस्ट्रीब्यूशन होता है इनका। बाकी को भी आप इसी तरीके से देख सकते हैं। और जितनी भी जो सबसे बाहर की जो शेल होती है वो हमेशा जो होल्ड करती है एट electron होल्ड करती है, इससे ज़्यादा होल्ड नहीं करती है। चलिए इसके बाद है हमारा टॉपिक Valency. Valency क्या होती है, ये मैंने आपको इससे जो पहला चैप्टर था चैप्टर थ्री, उसमें Valency निकालने सिखाई थी मैंने। बोर्ड पे एक वीडियो बनाया था मैंने जिसमें बहुत अच्छे से, अगर आपको Valency निकालना नहीं आता तो Valency के लिए आप वो वीडियो हमारी देख सकते हैं। Valency, we have learned how the electron in an atom are arranged in different shells और ऑर्बिट्स। यानी जो अरेंजमेंट जो होता है electrons का atom के अंदर वो किस तरीके से होता है, उससे पता लगता है हमें कि Valency क्या है। The electrons present in the outermost shell of an atom are known as valence electrons. यानी जो electrons प्रेजेंट होते हैं आउटरमोस्ट शेल में, सबसे बाहर की जो शेल में होते हैं, are known as valence electrons. उन्हें क्या कहा जाता है, उन्हें वैलेंस electron कहते हैं। From the Bohr Bury scheme we also know that the outermost shell of an atom can, यानी बोर बरी ने जो बताया है कि we also know, हमने ये भी जाना that the outermost shell of an atom can, यानी जो सबसे बाहर की जो शेल होती है वो can accommodate the maximum of eight electrons. जैसे मैंने अभी बताया था कि जो सबसे बाहर की शेल जो होती है इसमें एट electron से ज़्यादा नहीं होते, वो उतना ही एकोमोडेट करती है। It was observe that atoms of elements, ये भी ऑब्जर्व किया गया है कि जो एलिमेंट्स के जो atom होते हैं having a completely filled outermost shell, जिसकी शेल पूरी तरीके से भरी हुई होती है, शो लिटिल केमिकल एक्टिविटी, वो केमिकल एक्टिविटी नहीं करते, बहुत नहीं के बराबर करते हैं। In other words their combining capacity और Valency ज़ीरो। उनकी जो कंबाइनिंग कैपेसिटी जो होती है या उसकी जो Valency कहेंगे हम, वो क्या होती है, ज़ीरो होती है। Of these insert elements the helium atom has, इसमें हीलियम भी आता है, जैसे हीलियम atom जो होता है, और एक अभी टेबल आ गई आपकी, इस टेबल में आप सबसे पहले देख सकते हैं composition of atoms of the first eighteen elements, उनके कंपोजिशन किस तरीके से होते हैं with electron distribution in various shell, यानी अलग अलग शेल में electrons का किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूशन होता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ चीज़ें आप देखेंगे कि नंबर ऑफ जो Atomic number होता है उतने ही नंबर ऑफ protons होते हैं, उतने ही नंबर ऑफ electrons होते हैं, ये ध्यान रखिएगा हमेशा। जो नंबर ऑफ neutron होते हैं कभी वो Proton के बराबर भी होते हैं, कभी उसे थोड़ा बहुत कम भी होते हैं।
और ये है सेकंड लास्ट जो कॉलम है उसमें distributionofelectrons है, के एल एम एन करके ये नंबर ऑफ shells है जिसमें electrons का डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है और यही डिटरमाइन करता है valency को। इसी के और सबसे लास्ट वाले कॉलम में आप देख सकते हैं valency है। हाइड्रोजन की valency 1 होती है, हीलियम की 0 होती है। हाँ, आप इसमें एक चीज़ देख रहे होंगे कि इसमें यहाँ प्लस माइनस के साइन नहीं है। जैसे मैंने आपको सिखाया था कि valency पॉजिटिव है या नेगेटिव है, तो आप इसमें ये चीज़ नहीं देख पाएंगे। ये मैंने वीडियो में बहुत अच्छे तरीके से समझाया है, आप उसको ज़रूर देखना एक बार, तो आपको पता लग जाएगा valency नेगेटिव पॉजिटिव किस तरीके से होती है। क्योंकि ये जानना बहुत ज़रूरी है, जब भी कोई, अ, केमिकल कंपाउंड बनता है तो उसमें valency पॉजिटिव नेगेटिव का, <clears throat> का पता होना चाहिए। <clears throat> The electrons in its outermost shell and all other elements have atom with 8 electrons in the outermost shell. यानी जो electrons होते हैं सबसे बाहर की शेल में, और all other elements have atoms, यानी जो और जो दूसरे एलिमेंट्स होते हैं have atoms with 8 electrons in the outermost shell. स-, सबसे बाहर की शेल में 8 electron ही होल्ड करता है। The combining capacity of the atoms of other element, that is their tendency to react and form molecules with atoms of the same or different elements, was thus explained as an attempt to attain the fulfill, uh, fulfilled outermost shell. सबसे बाहर की जो शेल है वो ये ऐसी टेंडेंसी होती है जो सबसे बाहर की शेल में जो electrons मौजूद होते हैं उसी से डि-, अ, पता लगता है कि ये एटम जो होता है किसी दूसरे के साथ में रिएक्ट करेगा या नहीं करेगा, किसी दूसरे के साथ कंबाइन होगा या नहीं होगा, electrons लेगा या देगा, उसी पे डिपेंड करता है आउटरमोस्ट शेल पे। An outermost shell which had 8 el-, electrons was said to pass on a, uh, pass, uh, passes an octet, यानी जिसमें बाहर की शेल में आउटरमोस्ट शेल में 8 electrons प्रेजेंट होते हैं, इसका मतलब क्या है, इसमें ये कहा जा सकता है कि उसने अपना ऑक्टेट कंप्लीट कर लिया है। ऑक्टेट का मतलब होता है अष्टक, यानी अपने 8 पूरे कर लिए हैं। Atoms would thus react so as to achieve an octet in the outermost shell, और एटम जो होता है वो तभी रिएक्ट करेगा जब वो उसे अपना अचीव करना होगा अपना ऑक्टेट, जब अपने, जब उसे आप अपने 8 पूरे करने होंगे। Uh, this was done by sharing, gaining और लॉसिंग electrons. अब इसमें क्या होता है, इसमें 3 कंडीशन होती है, या तो electrons को गेन करेगा, या electron को लॉस करेगा, या फिर electron की शेयरिंग होगी। ये 3 कंडीशन होती है, शेयरिंग, गेनिंग और लॉसिंग। Electron शेयर भी कर सकते हैं एटम्स आपस में, गेन भी कर सकते हैं और लॉस भी कर सकते हैं। The number of electrons gained, lost और shared, uh, so as to take, uh, so as to make the octet of electrons in the outermost shell.
तो इसी तरीके से अपनी जो आउटरमोस्ट शेल जो होती है उसको वो कंप्लीट करता है, अपना स्टेबल हो जाता है। फिर gives us directly the combining capacity of the element, और यही क्या देता है, जो कंबाइनिंग कैपेसिटी जो होती है किसी भी एलिमेंट की, ये उसी को बताता है। दैट इज द Valency, उसे ही क्या कहा जाता है, उसे ही Valency कहा जाता है। डिस्कस्ड इन प्रीवियस चैप्टर, जिसका हमने बहुत अच्छे तरीके से पिछले चैप्टर में डिस्कस किया है। For example hydrogen, lithium, sodium atom contain one electron each in their outermost shell. यानी जो भी हाइड-, जैसे हाइड्रोजन हो गया, लिथियम हो गया, सोडियम हो गया, इस तरह के जो एटम है contain one electron each in their outermost shell. इनमें सबसे बाहर की शेल में केवल एक ही electron, अ, रहता है। Therefore each one of them lose one electron, इसलिए वो क्या करते हैं, अपना जो एक electron होता है उसको लॉस कर देते हैं और उससे पहले स्टेबल हो जाते हैं। So they are said to have valency of one, इसलिए उनकी Valency वन होती है, पॉजिटिव वन प्लस होती है। Can you tell what is the valency of magnesium and aluminium? क्या आप मैग्नीशियम और एल्यूमिनियम की भी Valency निकाल सकते हैं? It is two and three respectively because magnesium has two electrons in the outermost shell. अब मैग्नीशियम में क्या होता है, सबसे लास्ट की शेल में दो electron रहते हैं, इसलिए इसकी Valency क्या होगी, two plus. And aluminium has three electrons in, uh, its outermost shell, तो उसकी Valency क्या हो जाएगी, थ्री प्लस। अगर सबसे लास्ट में अगर वन एक electron बचता है तो वन प्लस होती है, दो बचते हैं तो टू प्लस होती है, तीन बचते हैं तो थ्री प्लस उसकी Valency होती है। और फोर में क्या होता है, फोर ही होती है लेकिन प्लस माइनस में होती है। फाइव होता है तो थ्री नेगेटिव होती है, सिक्स होता है तो टू नेगेटिव होती है, सेवन होता है तो वन नेगेटिव होती है, और एट होता है तो उसकी Valency ज़ीरो होती है। तो मैं एक बार फिर आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, इससे जो पहली हमारी वीडियो थी पार्ट वन, उसको वो पार्ट वन नहीं लेसन थ्री की जो वीडियोज है जिसमें मैंने Valency निकालनी सिखाई, उसको ज़रूर देखें एक बार, क्योंकि यहाँ बताना और करके दिखाना दोनों में बहुत बड़ा अंतर होता है। If the number of electrons in the outermost shell of an atom is close to its full capacity, जो number of electrons जो होते हैं सबसे बाहर की शेल में किसी भी एटम के is close to its full capacity, वो ही उसकी वजह से उसकी जो कैपेसिटी होती है वो फिल होती है। Then, uh, then valency determined in a different way, अलग-अलग तरीके से Valency डिटरमाइन की जाती है। For example the fluorine atom has seven electrons in the outermost shell, यानी फ्लोरीन में सबसे बाहर क्या होते हैं, सात electron होते हैं। And its valency could be seven, तो उसकी Valency क्या होनी चाहिए, सेवन होनी चाहिए। But it is easier for, लेकिन इसके लिए जो आसान है क्या है, fluorine to gain one electron, उसके लिए एक electron को गेन करना आसान है instead of losing seven electron.
यानी सात electron लॉस करने के बजाय बजाय वो अगर वो एक electron गेन कर लेता है तो उसका ऑक्टेट कंप्लीट हो जाता है, स्टेबल हो जाता है वो। Hence its valency is determined by subtract by subtracting seven electrons from the octet and this gives you a valence valency of one for fluorine. तो उसकी Valency क्या होगी? वन होगी। Valency can be calculated in a similar manner for oxygen. Oxygen की भी ऐसे निकाल सकते हैं हम। What is the valency of oxygen that you get from its from this calculation? तो उसकी Valency क्या होगी ऑक्सीजन की? Therefore, uh, an atom of each element has a de- uh, definite combining capacity. हर किसी एलिमेंट की एक डेफिनेट कंबाइनिंग कैपेसिटी होती है, कॉल्ड इट्स Valency, उसी को Valency कहा जाता है। Valency of valency of the first 18 <clears throat> elements is given in the last column. Valency of the first 18 elements, यानी जो पहले उसमें जो कॉलम में दे रखा टेबल 4.1 में जो फर्स्ट 18 एलिमेंट्स हैं, तो वहाँ भी आप टेबल में देख सकते हैं। इसके बाद आता है atomic number and mass number. Atomic number और mass number क्या होते हैं? We know that protons are present in the nucleus of an atom. ये हम जानते हैं कि जो, जो भी protons होते हैं वो न्यूक्लियस के वो एटम के न्यूक्लियस में मौजूद रहते हैं। It is the number of protons of an atom. ये नंबर ऑफ protons होते हैं, जितना भी नंबर ऑफ protons होगा उतना ही atomic number होता है, which determine its atomic number. यानी जितने नंबर ऑफ protons होते हैं न्यूक्लियस में वही उसका atomic number होता है। It is denoted by Z, capital Z से इसको डिनोट करते हैं। All atoms of an element have the same atomic number. जितने भी एटम्स होते हैं किसी भी एलिमेंट के, अगर एक एलिमेंट के सभी एटम की बात करते हैं तो उनका atomic number सेम होता है। In fact elements are determined by the number of protons they possess. और जो atomic number जो होता है वो उसके नंबर ऑफ Proton पे ही डिपेंड करता है। For for example hydrogen Z equals to one है इसमें, because in hydrogen atom only one proton is present in the nucleus, क्योंकि उसके न्यूक्लियस में केवल एक ही Proton मौजूद रहता है, इसलिए उसका उसका atomic number भी वन होगा। Similarly for the carbon Z equals to six होता है इसमें, therefore the atomic number is defined as the total number of protons present in the nucleus of an atom. यानी किसी भी एटम का जो atomic number होता है is defined as the total number of protons present in the nucleus of an atom. यानी किसी भी न्यूक्लियस, किसी भी एटम के न्यूक्लियस में जितने भी protons मौजूद रहते हैं वही उसका atomic number होता है। Mass number की बात करते हैं। After studying the properties of the subatomic particles of an atom, प्रॉपर्टीज़ की स्टडी करने के बाद हम क्या देखते हैं कि जो भी सब एटॉमिक पार्टिकल्स होते हैं एटम के, we can conclude that mass of an atom is, is particularly practically due to protons and neutrons alone. यानी मास जो होता है किसी भी एटम का वो किस पे डिपेंड करता है? केवल protons और neutron पे डिपेंड करता है। These are present in the nucleus of an atom. ये एटम के न्यूक्लियस में प्रेजेंट होते हैं। Hence protons and neutrons are also called nucleons. अब क्योंकि ये न्यूक्लियस के अंदर मौजूद रहते हैं इसलिए इन दोनों को न्यूक्लियॉन्स भी कहा जाता है। Electron को न्यूक्लियॉन्स नहीं कहते क्योंकि वो अलग होता है। Therefore the mass of an atom resides in its nucleus. तो जितना भी मास होता है एटम का वो कहाँ होता है? उसके न्यूक्लियस में ही होता है। For example mass of mass of carbon is twelve, twelve U because it has six protons and six neutrons. अब कार्बन का जो एटम होता है उसके न्यूक्लियस में छः Proton होते हैं, छः ही neutron होते हैं। जब उनको दोनों को प्लस करते हैं तो बन जाता है ट्वेल्व। तो इसका मास कितना होगा? Twelve U. Similarly the mass of aluminium is twenty seven U, यानी इसमें थर्टीन protons होते हैं और फोर्टीन neutrons होते हैं। दोनों को प्लस करेंगे तो क्या होता है? Twenty seven. अब mass number की डेफिनेशन है ये, the mass number is defined as the sum of the total number of protons and neutrons present in the nucleus of an atom. यानी जो भी mass number होता है वो कैसे डिफाइन किया जाता है कि किसी भी न्यूक्लियस में जितने भी protons होते हैं, जितने भी neutrons होते हैं, उनका सम, उन दोनों को प्लस कर दे तो mass number बन जाता है। In the notation for an atom, the atomic number, mass number and symbol of the element are are to be written है। जिस तरीके से लिख सकते हैं, कोई भी सिंबल जैसे यहाँ पे लिखा, mass number ऊपर लिखते हैं, atomic number हमेशा नीचे लिखते हैं। यहाँ देख सकते हैं आप नीचे nitrogen, for example nitrogen written as, अब नाइट्रोजन में ये क्या लिखा है नीचे की साइड में, atomic number सेवन और mass number कितना है फोर्टीन। इसके बाद आते हैं isotopes. Isotopes क्या होते हैं? In nature a number of atoms of some elements have been identified which have the some, uh, which have some atomic number but different mass numbers. In nature a number of atoms of, uh, of some elements, यानी कुछ एलिमेंट्स के जो नंबर ऑफ एटम्स होते हैं वो आइडेंटिफाइड होते हैं which have the same atomic number, जिनके atomic number तो सेम होते हैं लेकिन उनके mass number डिफरेंट होते हैं। For example take the case of hydrogen atom. Hydrogen atom की बात करते हैं, it has three atomic species, इसमें तीन एटॉमिक स्पेसीज होती है। नेमली तो प्रोटियम होता है जिसमें एक ही Proton होता है और एक ही उसमें उसका mass number होता है।
एक ही इसमें प्रोटीन Atomic number होता है, एक ही उसका mass number होता है। दूसरा है ड्यूटेरियम। ड्यूटेरियम में इसका Atomic number वन है और mass number है उसका टू। इसी तरीके से ट्रिटियम भी होता है। The atomic number of each one is one. Atomic number आप देख रहे होंगे सब में क्या होता है, वन वन वन, सब में वन है, but mass number is one two three. एक का वन है, दूसरे का टू है, तीसरे का थ्री है। अदर सच एग्जांपल्स आर, जैसे कार्बन का भी एग्जांपल लेते हैं। कार्बन में आप देख रहे होंगे six twelve, six fourteen, seventeen, thirty five, तो सबके क्या है, नहीं ये कार्बन की बात करते हैं, सिक्स सिक्स है दोनों में, और पहले में ट्वेल्व है, दूसरे में फोर्टीन है। तो यहाँ क्या है, Atomic number सेम है, mass number डिफरेंट है। क्लोरीन में देखिए, क्लोरीन में क्या होता है, Atomic number दोनों में क्या सेवनटीन सेवनटीन है, जबकि mass number क्या है थर्टी फाइव और थर्टी सेवन है। यानी वो, वो सारे एलिमेंट जिसमें जिनके जो जो Atomic number होते हैं वो तो सेम होते हैं और mass number डिफरेंट होते हैं, उन्हें बोलते हैं isotopes. तो on the basis of these examples, in examples के बेसिस पर isotopes are defined as the atom of same element, यानी एक ही एलिमेंट के जो Atomic number है या फिर जो mass number होता है वो डिफरेंट डिफरेंट भी होते हैं, having the same atomic number but different mass number. Atomic number आपने क्या देखा, सेम है, लेकिन mass number क्या है, डिफरेंट है। Therefore we can say that there are three isotopes of hydrogen atom. Hydrogen के तीन एटम होते हैं, नेमली प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्रिटियम। जब क्या ये, ये तीनों ही isotopes होते हैं जिनमें क्या होता है, Atomic number सेम होते हैं और mass number डिफरेंट होते हैं। <clears throat> आगे आता है many elements consist of mixture of isotopes. कुछ एलिमेंट ऐसे भी होते हैं जो बने हुए isotopes के मिक्सचर के बने हुए होते हैं। Each isotope of an element is a pure substance, और हर कोई आइसोटोप क्या होता है, प्योर एलिमेंट होता है, प्योर सब्सटेंस होता है। The chemical properties of isotopes are similar, इनकी केमिकल प्रॉपर्टीज एक जैसी होती है, but physical properties are different, लेकिन फिजिकल प्रॉपर्टीज अलग अलग होती है। Chlorine occurs in nature in two isotopic form. Chlorine जो होता है दो आइसोटोपिक फॉर्म में होता है, जिनके मासेज होते हैं थर्टी फाइव यू और thirty seven U in the ratio three ratio one. Obviously the question arise, अब सवाल ये उठता है what should we take as the mass of chlorine atom, कि उसका मास क्या लिया जाए फिर, तो उसके लिए उसे फाइंड आउट करते हैं। The mass of an atom of any natural element is taken as the average mass of all the naturally occurring atom of the element, यानी उसका जो, जो भी, अ, जितने भी एटम्स होते हैं उनका एवरेज निकाल लेते हैं।
If an element has no isotopes, यदि किसी एलिमेंट में कोई आइसोटोप नहीं होता है, then the mass of its atom would be the same as the mass of protons and neutrons in it. तो उसका जो मास होगा वो Proton और neutron के सम के इक्वल ही हो जाएगा। But if, if an element occurs in isotope form, यदि आइसोटोपिक फॉर्म में अगर कोई एलिमेंट मौजूद रहता है, then we have to know the percentage of each isotope form and then average mass is calculated. उसके बाद फिर उसका एवरेज मास कैलकुलेट कर दिया जाता है। The average atomic mass of chlorine atom on the basis of above data will be इस तरीके से रहेगा, क्योंकि एक का 35 बताया था, एक का 75, 3 रेशियो 1 था, तो 75 और 25 की रेशियो होगी इसमें। अब दोनों का एवरेज इस तरीके से निकाल सकते हैं, तो ये आएगा 35.5 you. This does not mean, इसका ये मतलब नहीं है that any one atom of chlorine has a fractional mass of 35.5 U. ऐसा कोई इसका मतलब नहीं है कि जो एटम जो होता है क्लोरीन का एक एटम जो होता है हैज अ फ्रैक्शनल मास, उसका फ्रैक्शनल मास 35.5 यू है। इट मीन्स, इसका मतलब है that if you take a certain amount of chlorine, यदि आप कुछ मात्रा में क्लोरीन लेते हैं, it will contain both isotopes of chlorine and average mass is 35.5। तो ये वो क्या कंटेन करेगा, बोथ आइसोटोप, दोनों आइसोटोप को कंटेन करेगा इसमें क्लोरीन के, एंड एवरेज मास कितना होगा, 35.5 यू। नेक्स्ट आता है applications, यानी अनुप्रयोग क्या क्या होते हैं isotopes के, यानी कहाँ कहाँ पे isotopes को यूज किया जाता है। Since the chemical properties of all the isotopes of an atom of an element are the same, यानी केमिकल प्रॉपर्टीज क्या बताई थी मैंने, सेम होती है। Normally we are not concerned about taking a mixture, अब मिक्सचर की बात नहीं करते इसमें, but some isotopes have special properties which find them useful in various field. Some of them are, उनमें से कुछ है। Number 1, an isotope of uranium is used as a fuel in nuclear reactors. यानी एक आइसोटोप जो होता है यूरेनियम का, वो क्या होता है, वो फ्यूल की तरह यूज किया जाता है न्यूक्लियर रिएक्टर में। सेकंड है एन आइसोटोप इज कोबाल्ट, एक आइसोटोप जो होता है कोबाल्ट का is used in the treatment of cancer, cancer के ट्रीटमेंट में यूज किया जाता है। और थर्ड है an isotope of iodine is used in the treatment of goitre, एक आइसोटोप जो होता है आयोडीन का, वो गोइटर के ट्रीटमेंट में यूज किया जाता है। तो ये applications थे isotopes के, कि आइसोटोप जो होते हैं, कुछ isotopes और उनके यूजेस कहाँ कहाँ पे उनको यूज किया जाता है। इसके बाद आता है isobars.
Isobars में क्या होता है? Isotopes के बिल्कुल उल्टा होता है। उसमें Atomic number सेम होते हैं, mass number डिफरेंट होते हैं। इसमें क्या होता है? Mass number सेम होते हैं, Atomic number डिफरेंट होते हैं। दोनों में यही अंतर है और कोई अंतर नहीं है। Let us consider two elements, calcium atomic number 20 and argon atomic number 18. दोनों के Atomic number अलग हैं। The number of electrons in these atoms is difficult, uh, is different. दोनों के एटॉमिक, uh, जो नंबर ऑफ electron होंगे वो भी डिफरेंट होंगे। But mass number of both these elements is 40, लेकिन दोनों के mass number क्या है? 40 है। That is the total number of, uh, nucleons is the same in the atoms of this pair of element. That is the total number of nucleons, जो total number of nucleons जो होते हैं is the same, वो सेम है एटम के अंदर of this pair of element, इस एलिमेंट के पेयर में atoms of different elements with different atomic numbers, यानी एटम ऑफ डिफरेंट एलिमेंट, अलग-अलग जो एलिमेंट होते हैं विद डिफरेंट Atomic number, उनके Atomic number अलग-अलग होते हैं, which have the same mass number, लेकिन उनके mass number सेम होते हैं, आर नोन एज isobars. उन्हें क्या कहा जाता है? उन्हें ही isobars कहा जाता है। तो इसी के साथ, इसी टॉपिक के साथ में चैप्टर आपका कंप्लीट हो गया है।